क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी आंखों में ऐसा क्या होता है जिससे हम अपने आसपास की रंग बिरंगी चीजें देख पाते हैं? हम इस वीडियो में देखेंगे कि मनुष्य के नेत्र के अंदर आखिर होता क्या है। मानव नेत्र के कुछ निम्नलिखित भाग हैं। सबसे पहला भाग है कॉर्निया। यह एक झिल्ली होती है जिसके माध्यम से प्रकाश हमारी आंखों में प्रवेश करता है। यह झिल्ली नेत्र गोलक के समान एक पारदर्शी उभार बनाती है। यह आंखों में प्रवेश करने वाले अधिकतम प्रकाश को अपरिवर्तित करती है। दूसरा भाग है परितारिका, जिसे हम आइरिस भी कहते हैं अंग्रेजी में। यह कॉर्निया के पीछे पाया जाता है तथा यह गहरा पेशीय डायफ्राम होता है जो पुतली के आकार को नियंत्रित करता है। तीसरा भाग है पुतली, जिसे अंग्रेजी में प्यूपिल कहते हैं। यह परितारिकाओं के बीच में छोटा काला छिद्र होता है। यह आंखों में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। चौथा भाग है अभिनेत्र लेंस, जिसे हम अंग्रेजी में आई लेंस भी कहते हैं। क्रिस्टलीय अभिनेत्र लेंस वस्तु के प्रतिबिंब को फोकस करता है। यह रेटिना पर वस्तु का उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। पांचवा भाग है रेटिना। यह एक कोमल सूक्ष्म झिल्ली होती है जिसमें बहुत संख्या में प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं होती हैं। प्रदीप्ति होने पर यह सक्रिय हो जाती है और विद्युत सिग्नल जनरेट करती है। छठा भाग है दृक तंत्रिका, जिसे हम अंग्रेजी में ऑप्टिक नर्व भी कहते हैं। ये सिग्नल दृक तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचा दिए जाते हैं। आठवां भाग है पक्षाभी पेशियां, जिसे हम अंग्रेजी में सिलरी मसल्स भी कहते हैं। यह लेंस से जुड़ी हुई होती है और लेंस का आकार परिवर्तन करने में मदद करती है। चलिए एक बार दोहरा लें कि हमने क्या-क्या पढ़ा। हमने पढ़ा कि मनुष्य की आंख महत्वपूर्ण अंग है। जब किसी चीज़ को हम देखते हैं तो उसमें मनुष्य की आंखों का हर भाग जैसे कॉर्निया, परितारिका, लेंस, पुतली, रेटिना आदि उसमें सम्मिलित होते हैं। मनुष्य की आंखों की रेटिना प्रकाश व रंग सुग्राही होती है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए।